प्रश्न तीन, सिद्ध कीजिए कि चरघातांकी फलन e की पावर x वर्धमान फलन है, अर्थात प्रत्येक वास्तविक संख्या x के लिए e की पावर x एक वर्धमान फलन है। तो हम fx मान लेते हैं, e की पावर x को हम fx मान लेते हैं, तो fx बराबर हो गया e की power x। F dash x क्या हो जाएगा, e की पावर x का होता है e की पावर x, तो f dash x बराबर हो गया e की पावर x। अब x जब पॉजिटिव है, x जब धनात्मक संख्या है, पॉजिटिव है, तब हम क्या पाते हैं, ये हो गया e की पावर एक पॉजिटिव नंबर, e की पावर एक पॉजिटिव नंबर, मान लिया e की पावर दो, मान लिया e की पावर चार, इस प्रकार से पॉजिटिव नंबर, तो सदैव ये एक धनात्मक होगा, इसलिए ये जीरो से बड़ा होगा। अर्थात जब x positive है तो f dash x हम पाते हैं धनात्मक होगा। इसको हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि जब e की पावर x का हम प्रसार करते हैं तो ये होता है one plus x plus x square upon factorial two plus ये अनंत तक, और जब x धनात्मक है तो ये सदैव धनात्मक संख्याएं होंगी जो x वाली हैं और वो एक में जुड़ रही हैं, तो e की पावर x धनात्मक होगा। तो इस प्रकार e की पावर पॉजिटिव संख्या ले लें तो वो सदैव धनात्मक होगी, अर्थात जब x positive है तो f dash x greater than zero है। पहली स्थिति हमने देख ली। अब दूसरी स्थिति देखते हैं, x जबकि नेगेटिव है, x जबकि ऋणात्मक है, नेगेटिव है, इस स्थिति में हमें क्या मिलेगा, f dash x e की पावर नेगेटिव नंबर। अब ये e की पावर नेगेटिव नंबर क्या बन सकता है, वन अपॉन e की पावर पॉजिटिव नंबर, ऐसा हो गया। वन अपॉन, हम घातांकों के नियम से किसी भी संख्या का यदि हमें ऋणात्मक घात मिला है तो हम उसको वन अपॉन करके उसको धनात्मक घात बना सकते हैं, तो इसका अभिप्राय ये होगा। और ये धनात्मक है, e की पावर पॉजिटिव नंबर हम देखते हैं कि धनात्मक है, तो वन अपॉन ये भी धनात्मक होगा, अर्थात ये भी हमें जीरो से बड़ा मिलता है। तो इसलिए एफ डैश एक्स हमें ग्रेटर देन जीरो मिलता है जबकि x negative है। तीसरी स्थिति हम देखते हैं, मान लिया x बराबर जीरो है, मान लिया x बराबर जीरो है, तो हमें क्या मिल जाएगा, f dash x e की पावर जीरो, और e की पावर जीरो होता है वन। किसी भी संख्या की पावर जीरो वन के बराबर होती है, और वन सदैव हम जानते हैं कि जीरो से बड़ा है। तो इस स्थिति में भी हम पाते हैं कि f dash x zero से बड़ा है। तो x का कोई भी हम वास्तविक मान ले लें, चाहे वो जीरो हो, चाहे वो धनात्मक हो, चाहे वो ऋणात्मक हो, प्रत्येक स्थिति में e की पावर x का जो हमें f dash x मिल रहा है, e की पावर x जो हमें मिलती है वो धनात्मक मिलती है। तो इसलिए e की पावर x x के प्रत्येक वास्तविक मान के लिए वर्धमान है। चरघातांकी जो फलन है वो वर्धमान फलन है।